चाय का जाय का जानने के लिए अब हम आप पहुँचे हैं फरीदाबाद की YMCA University जो की हर्याणा की नंबर वन यूनिवरस्टी में से एक है अब आज हम आप पहुँचे हैं फरीदाबाद की YMCA University में और यहां आकर हम चेक करेंगे कि चाय का जाय का कैसा है मेरे ठीक पीछे यहां पर कुछ यंगस्टर्स हैं हम इनसे भी बातचीत करेंगे और इनसे जानेंगे कि क्या इनकी प्रतिक्रिया है यह क्या सोचते हैं यहां की चाय के बारे में मैंने इन चाचा के बारे में बहुत कुछ सुना है इस जगहे को बहुत सुन्दर ग्रीनरी है, लश्ट ग्रीन कॉरिडोर है, आप देख सकते हैं मेरे ठीक पीछे लश्ट ग्रीन कॉरिडोर है, यहाँ पर गार्डन है, अर्दन पॉर्ट्स हैं, घड़े रखे हुए हैं, बिल्कुल गाओं सा फील आ रहा है, मैं चाचा से का चसका, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे ठीक साथ, यहाँ पर कुछ छोटे बच्चे भी बेटे हुए हैं, जो यूनिवस्टी कॉलेज में ही पढ़ते हैं, यहाँ पर कुत्ते भी हैं, एक थोड़ा देसी एंवार्मेंट है, भट्टी है, भट्टी पर चाए बन रही है, और यहाँ पर सबसे सुन्दर चीज है कि कैफे का नाम भी रखा गया है, बच्चों ने इस कैफे का नाम रखा है, चाचाज कैफे, रेट लिस्ट भी लगी हुई है, चाए 10 रुपे की है, मठी 3 रुपे की है, फैन 3 रुपे की है, पर इन सब को छोड़कर सबसे बहतर क्यों पसंद करते हैं, यहाँ पर अध्यापक भी बैठे हुए है, जो चाए का जाय का ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं, ठंड का समय है, चाए बहुत जरूरी है, हम बातचीत में देखेंगे आगे की जानकारी इंसे लेंगे यहाँ पर मेरे साथ कुछ अध्यापक भी बैठे हैं, अध्यापक गणों से हम बातचीत करेंगे और जानेंगे की यहाँ पर चाए पीना क्यों प्रेफर करते हैं, जबकि युनिवर्स्टी के अंदर केंटीन है, केंटीन के अंदर चाए मिलती है, समोसे मिलते हैं, बहुत है फेन है कुछ सारी चीजे थोड़ी बहुत चीजे मैं इनसे जानता हूं सर आपका शुब नाव कुछ दामुदर भारतवाज दामुदर जी आप इस यूनिवर्स्टी में प्रोफेसर हैं पढ़ाते हैं मैंनेश्मेंट में एक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में करे रहत हूं पीनेयों appointment का टांप एकू से ज़्यादा मज़ा पीने में आता है मिश्चत रूफart इनवें इनकी जो चाय है सफी और अच्छी इससे अच्छ아 और बहतर आप्सन नहीं हो सकता मज़े लगता है यहां पर दो यह एक पूरा भरकर के चाय देते हैं इसके साथ में मठी भी हुए देते हैं उनको बेठांद नौर्मल डियता है। आपहमारे दर्शकों को जो अभी देख रहे हैं उनको kya किया ना चाहेंगे कि ओं यह पर आते कि इस अधार ही इस दरह की जगे हैं जहां पर नयांक है कि इस तरह की चाय बनती है महाँ पर एक अलगी आनंद आता है और जब भी किसी को मौका मिले तो यहां फरिदाबाद में YMCA के सामने चाचा की चाय जरूर पी है ऐसा मैं उन सब लोगों से निवेदन करता हूं कि एक वार यहां की चाय का आनंद लेके देखें उसका इक से चाय का यह अड़ा चला रहे है 35 साल आपकी नजरों के सामने बहुत सारे बच्चे बड़े हो गए होंगे यहां से कितने लोग चाय पी कर गए हैं आप कुछ बताना चाहेंगे कुछ बच्चों के बारे में जो यहां पर चाय पीते थे बच्चे जा वाइँ हजार पंद चाय का रेट कितना है कितने रुपे लेते हैं तो आप उन से पैसे नहीं मांगते हैं अपको को दे दे एक अपकी उम्र कितनी है है हम से पचास-पचकन साल की होगी और कितने बजे आते हैं आप सुबह चार बज़ी आ जाता हूँ है और चाई कितने वज़े तक चलती हैं? तोफ तरु मेरे साथ कुछ यंग्स्टर्स भी मैं इंसे बातचीत करूंगा और जानूगा कि यह यहां पर चाय पीने क्यों आते हैं जब कि यूनिवर्स्टी कॉलिज के अंदर इतना बड़ा प्रिमाइस है कैंटीन है मैं इंसे बाची तरूँगा सर आपका शुब नम अनिरूद आप क्या करते हैं इस यूनिवर्स्टी में मैं बीजेम सी सेकंडियर को सुरूद मास कम हैं अपना पन और जिस इस देसी पने से चाय बनाते हैं वह टेस्ट कहीं नहीं है पर दवादमां चाचा ने मुझे बेहत सुन्दर सफेद कप के अंदर पूरी लबालब सराबोर करकर चाए दिये और मैं इसकी चाई की चुस्की स्वाद लेते हुए मज़े ले रहा हूँ ठंड का समय है मैं बैठा हूँ चाचा भी मेरे साथ है और आप देख सकते हैं इनके चेहरे पर जो साधगी है उस साधगी और प्रेम के साथ ये चाए बनाते हैं मैं चुस्की लेता हूँ और दिखाता हूँ कि कैसी चाए है बहुत खूपसूरत बहुत लाजवाब अद्रक का स्वादाराया अद्रक कोट के ठोक के अद्रक दाल के इन्होंने चाए बनाई है दूद की मातरा बहुत ज्यादा है पानी की मातरा बहुत कम है और बहुत सुन्दर चाए है तो मैं सभी यंग्स्टर से, सभी टीचर से, सभी लोगों से, परिदाबाद वासियों से ये गोहर लगाना चाहता हूँ, कृपिया आएं और चाचा के पास आकर चाय पीएं और इन्हें पैसा देके जाएं कृपिया करके, क्योंकि COVID का टाइम चल रहा है, सिचुएशन बहु